आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने किसी भी शौमी फोन के चाहिए वह माई यू 9 पे रन कर रहा हो यह माई यू 10 पे उसके अंदर आप जो है थर्ड पार्टी फॉंट्स को इंस्टॉल कर सेते हैं ना आपको अपने फोन का बूर्टर साथ इसाथ मैं आपको यह भी बताऊंगा कि आप कोई भी फॉंट अपने जो को पसंद है आप उसको डाउनलोड करके भी अपने फोन के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं आपके सभी एप्लिकेशन के फॉंट्स जो है चेंज हो जाते हैं यादिकर सेटिंग के चेंज हो गए हैं आपके डेलर पेंट के चेंज हो गए हैं आपके मैसेज इंबॉक्स है उसके भी आपके जो है सारे के सारे फॉंट्स चेंज हो गए तो वीडियो को पूरा एंट तक देएगा बट उससे पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेजेगा और बेल के नोटिफ की है और बिना अनलोक कि है किसी भी फांट को इंस्टॉल करेंगे तो उसके लिए सिर्फ आपको क्या करना है अपना गोगल प्लीज और अकाउंट पर जाना है और उसपर सर्च करना है M.I.U.I. इसको आपने एक बार इंस्टॉल करना है इसको आप उपन करेंगे जैसे ओपन करेंगे आपको काफी सारे इमोजीस मिलते हैं आपको इमोजीस नहीं करने अगर आपको कलरफूल फॉन्ट्स चाहिए तो आपको यहाँ पे काफी बड़ी लिस्ट मिल जाती है कलर फॉल की देख पारे होंगे काफी बड़ी लिस्ट मिलती है आपको कलरफुल फॉंट्स की जिनको आप यहां से इसली यूज़ कर सकते हैं अगर आपको कुछ नॉमल फॉंट्स चाहिए तो काफी सारी फॉंट्स आपको देखने को मिल जाते हैं अभी हम इसके अंदर जो है एक फॉ करेंगे आपको नीचे बटन देखने को मिलेगा डाउनलोड आप डाउनलोड पर टैप करेंगे और थोड़ी दिर में फॉंट की डाउनलोडिंग यहां पर स्टार्ट हो जाएगी और उसके बाद फिर एक एड़ आएगा जैसी वो डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद प्शम्सेंगर मेंट भाएगा ऑपलाई मी रो्स अदोर्बोड को दीखेंगे फ़ंट नहीं है पोड़ sound को अब ट करेंगे एक rosewood और एक apply rosewood आप apply rosewood वाल भी करेंगे इसको apply करेंगे और reboot कर देंगे अब थोड़ी दिर में जो है आपका phone reboot होगा और यह font जो है आपके phone के अंदर इंस्टालर जो होगा बस सिर्फ एक problem है जैसी आप themes को change करेंगे तो यह font जो है आपके phone में एक्टिव हो जाएंगे तो इसमें एक यही इजू है कि आप इन फॉंट के साथ जैंज नहीं कर सकते हैं जैसी आप कोई themes के अप्लाई करेंगे आपके phone के अंदर वापिस से इंस्टाल हो जाएंगे तो यह दिखाता हूं वह फॉंट हो चुका है हम सेटिंग पहले में जाके देखते हैं यह देखिए हमारे आपने फॉंट को चेंज हो गए आपने जब कभी भी इस फॉंट को चेंज करना है आपने simply themes पर जाना है आपनी themes पर जाएंगे और default theme को apply कर लेंगे उसके बाद जो है आपके phone के जो theme है यानि आपके font है वो चेंज लिए यही तो हो गया कि जो fonts आपको इस application मिलते हैं उनक इसे button में tap करेंगे अब जो font आपने कहीं से download किया है जैसे suppose कि यह हमने download किया है lemon milk board.ttf file इसको हम select कर लेंगे ttf file को और ok करेंगे okay करने का इसको set करेंगे और वही method third last packing up okay that's it अब वापिस हम अपने theme पे जाएंगे और इसी font को हमने जाके apply कर लेना है यह रिखिए lemon milk के दो आए कि नहीं हुआ है हमने phone को ना root किया है ना कुछ किया है simply आप application से किसी third party fonts को easily install करेंगे application का link आपको description में मिल जाएगा तो यह दिखिए अब हमारा phone जो है boot हो गया हम setting में जाते हैं और हमारा phone जो है already इसके अंदर apply हो गया तो इस तरीके से आप कोई भी font नहीं से भी download करेंगे TTA format में उसको apply कर सेते हैं इस application के through उमीद करता हूँ आपको आज करी वीडियो पसंद आया होगा और यह method भी कैसे आप third party fonts को बिना root कि अपने किसी भी Xiaomi phone में install कर सेते तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा और like comment share करना मत भूलेगा तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए take care and bye bye